मेरे प्यारे देश्वासियों, अमरित महोत्सव पर आप सब साथी मुझे धेरों पत्र और मैसेज भेजते हैं, कई सुझाव भी देते हैं, इसी स्रंकला में कुछ ऐसा हुआ है, जो मेरे लिए अविस्मर्णिया है, मुझे एक करोड से जादा बच्चों ने अपने मन की बात पोशकार के जरिये लिखकर भीजी हैं, ये एक करोड पोशकार देश के अलग अलग हिस्सों से आये हैं, विदेश से भी आये हैं, समय निकाल कर इन में से काफी पोषकार को मैंने पढ़ने का प्रयास किया है इन पोषकार्ट में इस बात के दर्शन होते हैं कि देश के भविष्च के लिए हमारी नई पीडी की सोच कितनी व्यापक और कितनी बड़ी है मैंने मन की बात के स्रोताओं के लिए कुछ पोषकार्ट छाटे हैं जिनने मैं आप से शेर करना चाहता हूँ जैसे यह एक असम के गुहाटी से रिद्दिमा स्वरगियारी का पोषकार्ट है रिद्दिमा क्लास सेवंध की स्टूडेंट है और उन्होंने लिखा है कि वो आजादी के सौवे साल में एक ऐसा भारत देखना चाहती है जो दुनिया का सबसे स्वच्छ देश हो आतंगवाद से पुरी तरह से मुक्त हो शत्परतिसत साक्षर देशों में शामिल हो जीरो एक्सिडेंट कंट्री हो और सस्टेनेबल तकनिक से फूड सिकुरिटी में सक्षम हो रिदिमा हमारी बेटियां जो सोचती है जो सपने देश के लिए देखती है वो तो पूरे होते ही है जब सबके प्रयास जुडेंगे आपकी युवापीडी इसे लक्ष बना कर काम करेगी तो आप भारत को जैसा बनाना चाहती है वैसे जुरूर होगा एक पोश्कार मुझे उत्तर प्रदेश के प्रयाग राज की नव्या वर्मा का भी मिला है नव्या ने लिखा है कि उनका सपना 2047 में ऐसे भारत का है जहां सभी को सम्मानपुन जीवन मिले जहां किसान सम्रुद हो और प्रष्टाचार न हो नव्या देश के लिए आपका सपना बहुत सरहानिय है इस दिशा में देश तेजी से आगे में बट रहा है आपने प्रष्टाचार मुक्त भारत की बात की है ब्रष्टाचार तो दीमक की तरह देश को खोखला करता है उससे मुक्ति के लिए 2047 का इंतजार क्यों ये काम हम सभी देश वासियों को आज की युवापुडी को मिलकर करना है जल्द से जल्द करना है और इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम अपने करतव्यों को प्रात्फिक्ता दें जहां करतव्य निभाने का एसास होता है करतव्य सर्वपर ही होता है वहां प्रष्टाचार फटक भी नहीं सकता साथियों एक और पोश्कार मेरे सामने हैं चेन्नेई से महमबत इबराहीम का इबराहीम 2047 में भारत को रक्षा के खेत्र में एक बड़ी ताकत के रुप में देखना चाहते हैं वो चाहते हैं कि चंद्रमा पर भारत का अपना रिजर्ट बेश हो और मंगल पर भारत मानव आबादी को बसाने का काम शुरू करें साथी इबराहीम पृत्वी को भी प्रदूशन से मुक्त करने में भारत के बड़ी भूमिका देखते हैं इबराहीम जिस देश के पास आप जैसे नवजमान हो उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है साथियों मेरे सामने एक और पत्र है मंद्र प्रदेश के राइसेन में सरस्वती विद्या मंदिर में क्लास 10 की छात्रा भावना का सबसे पहले तो मैं भावना को कहूंगा कि आपने जिस तरह अपने पोषकार को तिरंगे से सजाया है वो मुझे बहुत अच्छा लगा भावना ने क्रांतिकारी शिरिश कुमार के बारे में लिखा है साथियों मुझे गोवा से लौरेंचियो परेरा का पोषकार भी मिला है ये कलास 12 की स्टूडेंट है इनके पत्र का भी विशे हैं आजादी के अंसंग हिरोस मैं इसका हिंदी भावारता आपको बता रहा हूँ इन्होंने लिखा है विकाजी कामा भारतिय स्वतंतरता संगराम में शामिल रही सबसे बहदूर महिलाओं में से एक थी उन्होंने बेटियों को ससक्त करने के लिए देश विदेश में बहुत से अभियान चलाए अनेक प्रदर्शनिया लगाई निश्चित तोर पर भिकाजी कामा स्वाधीन ता अंदोलन की सबसे जाबाज महिलाओं में से एक थी 1907 में उन्होंने जर्मनी में तिरंगा भैराया था इस तिरंगे को डिजाइन करने में जिस व्यक्ति ने उनका साथ दिया था वो थे सिरी शामजी कृष्ण वर्मा सिरी शामजी कृष्ण वर्मा जी का नीधन 1930 में जेनेवे मा हुआ था उनकी अंती मिच्छा थी कि भारत की आजादी के बाद उनकी अस्थियां भारत लाई जाए वैसे तो 1947 में आज़ादी के दूसरे ही दिन उनकी अस्तियां भारत वापिस लानी चाहिए थी लेकिन ये काम नहीं हुआ शायद परमात्मा की इच्छा होगी ये काम मैं करूँ और इस काम का सौभाग्य भी मुझे ही मिला जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तो बस 2003 में उनकी अस्तियां भारत लाई गई थी शाम जी कृष्ण वर्मा जी के स्मृति में उनके जन्मस्तान कच्छ के मांडवी में एक समारक का निर्मान भी हुआ है साथियों भारत की आजादी के अमरित महोत्सव का उत्सा केवल हमारे देश में ही नहीं है मुझे भारत के मित्र देश क्रोएशिया से भी 75 पोष्कार्ड मिले है क्रोएशिया के जाग्रिब में स्कूल ऑफ एप्लाइड आर्ट्स एंड डिजाइन के स्टूडेंट्स उन्होंने ये 75 कार्ड्स भारत के लोगों के लिए भेजे हैं और अमरित महोत्सव की बधाई दिये हैं मैं आप सभी देश मास्चों की तरफ से क्रोएशिया और वहां के लोगों को धन्यवाद देता हूँ